नमस्कार, apka akhbar के इस अंक में आपका स्वागत है। मैं हूँ प्रदीप सिंह। मेरा सुंदर सपना टूट गया, मैं भ्रष्टाचार में सब कुछ हार गया, बेदर्द जमाना जीत गया। ये मेरा गीत नहीं है, मेरा गाना नहीं है, ये आजकल अरविंद केजरीवाल गा रहे हैं, दिल्ली के पूर्व मुख्यमंत्री। याद रखिए, जब आम आदमी पार्टी का गठन हुआ था और पहली बार सरकार बनी थी 2013 में, और अरविंद केजरीवाल पहली बार मुख्यमंत्री बने थे, तब से लेकर उनका कभी, उनको सपने में भी ये ख्याल नहीं आया होगा कि आम आदमी पार्टी की दिल्ली में सरकार होगी और अरविंद केजरीवाल उसके मुख्यमंत्री नहीं होंगे। लेकिन सच्चाई से कौन मुंह मोड़ सकता है, समय से कौन भाग सकता है और समय को कौन हरा सकता है। तो अरविंद केजरीवाल समय से हार गए ऐसा नहीं है, समय उनको हारा हुआ दिखा रहा है, बस वो हारे हैं अपने कर्मों से। दिल्ली सरकार के वरिष्ठ मंत्री और पार्टी के वरिष्ठ नेता kailash gehlot, उन्होंने मंत्रिमंडल से इस्तीफा दे दिया और आम आदमी पार्टी की प्राथमिक सदस्यता से भी इस्तीफा दे दिया। उन्होंने मुख्य रूप से, वैसे तो बहुत से मुद्दे उठाए हैं, तीन मुद्दे मुख्य रूप से उठाए हैं, जिससे आपको पता चलेगा कि केजरीवाल सरकार की सच्चाई क्या है, केजरीवाल की राजनीति क्या रही है इतने सालों में। तो केजरीवाल पर उन्होंने आरोप लगाया, पहला तो शीश महल का। उन्होंने जो शीश महल बनवाया अपने रहने के लिए, वो भूल गए कि वो डेमोक्रेसी में है। यहाँ सरकारें बनती और बिगड़ती रहती है, आती और जाती रहती है, मुख्यमंत्री प्रधानमंत्री बनते हैं और हटते हैं। लेकिन उनको ये घमंड हो गया, अहंकार हो गया और ये गलतफहमी हो गई कि अब जो वो आए हैं तो वो कभी हटने वाले नहीं हैं जब तक वो खुद ना चाहें। तो सरकारी आवास को उन्होंने शीश महल बनवाया, करोड़ों रुपए खर्च किए। उस समय खर्च किए जब दिल्ली के लोग कोरोना की बीमारी से, महामारी से त्राही त्राही कर रहे थे, जब अस्पतालों में ऑक्सीजन के लिए कहा जा रहा था कि जुटाने का पैसा नहीं है, दवाइयों का पैसा नहीं है, अतिरिक्त बेड लगाने का पैसा नहीं है, उस समय अरविंद केजरीवाल का शीश महल बन रहा था। लेकिन वो शीश महल में रह नहीं पाए। फिर अब शीश महल छोड़ना पड़ा, मुख्यमंत्री का पद छोड़ना पड़ा और पार्टी के राष्ट्रीय संयोजक यानी पार्टी अध्यक्ष बने हुए हैं, वो किस दिन छोड़ना पड़ेगा किसी को मालूम नहीं। खुद जेल जाना पड़ा मुख्यमंत्री रहते हुए जेल जाने वाले वो देश के अकेले नेता हैं। जेल भी गए और उसके बाद बहुत कोशिश की कि जेल जाने से उनके सहानुभूति लहर चले, सहानुभूति पैदा हो दिल्ली के लोगों में, वो नहीं हुई। और उसका प्रमाण जो है लोकसभा चुनाव के नतीजे हैं। सात की सात सीटें कांग्रेस से समझौता करने के बावजूद अरविंद केजरीवाल और उनकी पार्टी हार गई। चार पर वो लड़े थे, तीन पर कांग्रेस, गठबंधन सातों सीटों पर हार गया। तो जो शीश महल का सपना था वो भी चकनाचूर हो गया, किसी काम नहीं आया। एक कोई इक्विपमेंट बाथरूम का ले गए हो, बता रहे हैं लाखों में या करोड़ों में है, पता नहीं, मुझे नहीं मालूम, मैंने तो सुना, खबर में पढ़ा, ऐसा इक्विपमेंट मैंने देखा नहीं है। वो किस काम आता है वो उसके बारे में नहीं बोलना ही ज़्यादा अच्छा है। काफ़ी कुछ अखबारों में छप चुका है, टीवी चैनल्स पे खबर चल चुकी है। तो अब आप देखिए व्यक्ति के लालच की सीमा। आपका पद चला गया, सरकारी आवास चला गया, लेकिन सरकारी आवास के बाथरूम में, वॉशरूम में एक जो सुविधा थी उसको आप उठा कर ले गए, जिस पर आपका कोई अधिकार नहीं, वो सरकारी संपत्ति है। लेकिन अरविंद केजरीवाल को अब शर्म नहीं आती। शर्म आना तो उनको बहुत पहले से बंद हो गई थी। और kailash gehlot का जाना, मेरा मानना है कि आम आदमी पार्टी के अंत का आरंभ है। अब आप कहेंगे इससे पहले भी बहुत से नेता गए, तमाम लोग जो शुरू में आए थे, जिन्होंने आम आदमी पार्टी बनाई थी, अन्ना हजारे से लेकर उन्होंने, हालांकि उन्होंने नहीं बनाई थी, वो इसके पक्ष में नहीं थे, लेकिन आंदोलन के अगुआ, आंदोलन के नेता तो वही थे। उनको छोड़ दिया अरविंद केजरीवाल ने, कुछ फर्क नहीं पड़ा, तमाम लोग चले गए। जब प्रशांत भूषण, प्रोफेसर आनंद कुमार और कुमार विश्वास जैसे लोग छोड़कर गए, तब अरविंद केजरीवाल की चढ़ती कला थी। अरविंद केजरीवाल का झूठ भी सच माना जाता था, आज उनमें सच बोलने का साहस भी नहीं है। कट्टर ईमानदार से यात्रा शुरू की थी और कट्टर बेईमान पर खत्म हो रही है। हालांकि अभी वो अदालत से सिद्ध होना बाकी है, लेकिन जनता की नज़र में वो सिद्ध हो चुका है। जो कुछ कमाया था, राजनीतिक पूंजी जो कमाई थी अरविंद केजरीवाल ने, जितनी तेजी से और जितनी जल्दी, उतनी ही तेजी से और उतनी ही जल्दी कमा दी। अब अरविंद केजरीवाल का चेहरा ही सब कुछ कहता है। उनकी पार्टी के बारे में क्या अंदर चल रहा है इसको आपको जानने की ज़रूरत नहीं है। कल आपने देखा होगा एक वीडियो, मतलब प्रेस कॉन्फ्रेंस उनकी, उसमें रमेश झा एक पूर्व विधायक हैं भारतीय जनता पार्टी के, वो आम आदमी पार्टी ज्वाइन कर रहे थे। और उसमें अरविंद केजरीवाल का चेहरा आप देखते तो देखा ही होगा शायद आपने, नहीं तो फोटो देखी होगी अगले दिन अखबारों में जो छपी है, तो ऐसा लग रहा था जैसे कहीं से लुट पिट कर आए हैं अरविंद केजरीवाल।
अपने विरोधी पार्टी के एक नेता को तोड़कर लाए हैं, इसकी जो खुशी होनी चाहिए थी वो दूर दूर तक उनके चेहरे पर दिखाई नहीं दे रही है। ये kailash gehlot का जाना अरविंद केजरीवाल के लिए बहुत बड़ा झटका है। वो संगठन में भी प्रभावी थे और सरकार में भी। उनको रोक पाना, ये इससे आप समझिए कि उनको रोक पाने की क्षमता अरविंद केजरीवाल में नहीं थी, उनको वो रोक नहीं पाए। वैसे तो किसी नेता को जो भी गया, पहले जो लोग गए वो उनके मामले में उनका जो भाव था, उनकी जो नीति थी, उनकी जो सोच थी कि गुड रिडेंस, अच्छा हुआ छुटकारा मिल गया। लेकिन आज महसूस हो रहा होगा कि अच्छा हुआ छुटकारा मिल गया। उन्होंने बहुत से मुद्दे उठाए हैं, तीन मुद्दे प्रमुख रूप से उठाए हैं। पहला शीश महल का मुद्दा कि इसके कारण पार्टी की बदनामी हुई और ये अनावश्यक काम जो है अरविंद केजरीवाल ने किया। उससे न तो उनको व्यक्तिगत रूप से, न राजनीतिक रूप से और न ही पार्टी को कोई फायदा हुआ, नुकसान ही नुकसान हुआ। दूसरा मुद्दा उन्होंने उठाया जो दिल्ली के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, वह है यमुना के पानी की सफाई का। यमुना नदी के पानी की सफाई के बारे में अरविंद केजरीवाल, आपको याद होगा 2020 के विधानसभा चुनाव के बाद उन्होंने कहा था, ये वीडियो है अभी भी सोशल मीडिया पर आपको मिल जाएगा खोजने से, और मुझे उम्मीद है कि चुनाव के समय जब अगले साल चुनाव होगा 25 में विधानसभा का, तो वो वीडियो काफ़ी चलेगा, उनके विरोधी काफ़ी इस्तेमाल करेंगे उसका। उन्होंने कहा अगर अगले पाँच साल में यानी 2025 तक यमुना को साफ न किया तो मुझे वोट मत देना, एक भी वोट मत देना। ये अरविंद केजरीवाल के शब्द हैं, उनके विरोधियों के नहीं। और आज kailash gehlot की बात माने तो यमुना पहले की तुलना में ज़्यादा गंदी हो गई। तो जैसे यमुना का जल स्तर गिरा है, वैसे ही अरविंद केजरीवाल का राजनीतिक पानी उतर गया है। और यमुना जितनी प्रदूषित हुई है उससे कई गुना ज़्यादा अरविंद केजरीवाल की राजनीति प्रदूषित हो चुकी है। हालांकि वो जेल शराब घोटाले में गए थे। यमुना की सफाई को लेकर उनको कोई सज़ा मिली हो ऐसा नहीं है। यमुना की सफाई को लेकर अगर कोई सज़ा दे सकता है, शीश महल को लेकर कोई सज़ा अभी दे सकता है, तो वो दिल्ली का मतदाता है। और जिस तरह से हवाइयाँ उड़ रही थी प्रेस कॉन्फ्रेंस में अरविंद केजरीवाल के चेहरे पर, उससे उनको लग रहा था, उनको दिखाई दे रहा था कि 2025 फरवरी में जब दिल्ली विधानसभा चुनाव का नतीजा आएगा तो नतीजा कैसा होगा। उनको अंदर से ये पता है कि वो लौट कर आने वाले नहीं हैं, तो वो हारी हुई लड़ाई लड़ रहे हैं। बहुत से लोगों का कहना है कि जब तक झुग्गी झोपड़ी के वोट हैं, उस समाज के वोट जब तक आम आदमी पार्टी के साथ है, मुफ्त बिजली पानी का वादा जब तक काम कर रहा है, तब तक अरविंद केजरीवाल को कोई हटा नहीं सकता। ये गलतफहमी बहुत से नेताओं को, बहुत से मुख्यमंत्रियों और प्रधानमंत्रियों को हुई। सब चले गए, अरविंद केजरीवाल भी चले जाएंगे।
मैं आज पक्के तौर पर कह सकता हूँ कि जब ये स्थिति आ गई कि आम आदमी पार्टी की सरकार है और अरविंद केजरीवाल मुख्यमंत्री नहीं हैं, तो वो स्थिति भी आएगी जब आम आदमी पार्टी की सरकार नहीं होगी। मुख्यमंत्री होने की तो बात ही बहुत दूर है। लेकिन किसी राजनीतिक दल का पानी इतनी तेजी से उतरा हो, ये देखने को नहीं मिला है जो अरविंद केजरीवाल के साथ हुआ। और भारतीय राजनीति में जितनी बड़ी राजनीतिक पूंजी लेकर अरविंद केजरीवाल आए थे, मुझे नहीं लगता कि कोई और नेता इतनी बड़ी राजनीतिक पूंजी लेकर आया हो कि वो कुछ भी बोल दे, चाहे जितना बड़ा झूठ बोल दे, उसको लोग सच मानने के लिए तैयार बैठे थे। और अच्छे खासे पढ़े लिखे लोग, मतलब उसकी रेंज बहुत थी। गरीब तबका, समाज का सबसे कमज़ोर तबका और समाज का जो एलीट वर्ग है, अभिजात्य वर्ग है, प्रभु वर्ग है, वो भी दोनों एक समान सोच रहे थे कि अरविंद केजरीवाल गलत नहीं कर सकते, अरविंद केजरीवाल किसी गलत दिशा में जा ही नहीं सकते, अरविंद केजरीवाल जो भी सोचते हैं, जो भी करते हैं, अच्छा ही करते हैं। अब ऐसे लोगों को उनकी पार्टी में खोजना मुश्किल है जो ये कहें कि अरविंद केजरीवाल गलत नहीं कर सकते या गलत नहीं किया उन्होंने। एक शराब, देखिए, एक लालच जो है, छोटा सा लालच व्यक्ति को कहाँ से कहाँ ले जाता है, उसका उदाहरण है अरविंद केजरीवाल। तो यमुना के पानी की बात, शीश महल की बात गहलोत ने, और तीसरा मुद्दा जो कहा उस पर सबसे ज्यादा मुझे लगता है ध्यान देने की जरूरत है कि अरविंद केजरीवाल ने 10 साल गुजार दिए केंद्र सरकार से लड़ाई में। क्यों? उससे फायदा क्या हुआ? दिल्ली का तो नुकसान हुआ, आम आदमी पार्टी का भी नुकसान, की सरकार का नुकसान हुआ। अरविंद केजरीवाल को लग रहा था कि इससे मुझे फायदा मिलेगा, अगर मैं लगातार मोदी के खिलाफ मोर्चा खोलकर रखूंगा तो मैं राष्ट्रीय नेता बन जाऊंगा, पहले परसेप्शन के स्तर पर बन जाऊंगा और फिर जनाधार के स्तर पर बन जाऊंगा। तो जनाधार तो वो अपनी पार्टी का बढ़ा नहीं पाए 10 साल में, बल्कि अब 12 साल पार्टी बने हुए तो 12 साल हो गए, 12 साल में अपनी पार्टी का जनाधार दिल्ली और पंजाब के अलावा कहीं बना नहीं पाए। इक्का दुक्का एक दो सीट मिल गई गोवा में, 6-7 सीट मिल गई गुजरात में, उसको छोड़ दीजिए। कोई पुख्ता आधार किसी और राज्य में, बड़े राज्य में उनका बन नहीं पाया। अपने गृह राज्य हरियाणा में उनके उम्मीदवारों की जमानत जब्त हो गई है।
नोटा पर जितने वोट पड़े, नोटा को जितने वोट गए, उससे भी कम आम आदमी पार्टी पड़े। तो इससे आप अंदाज़ा लगा लीजिए कि हरियाणा के लोग जहाँ के वो रहने वाले हैं, जहाँ की उनकी पैदाइश है, वहाँ के लोग अरविंद केजरीवाल और उनकी राजनीति के बारे में क्या सोचते हैं। तो और उन लोगों ने बता दिया कि अरविंद केजरीवाल पर हमारा कोई, हमको कोई भरोसा नहीं है। और ये जनादेश आपको दिल्ली और पंजाब में भी जब भी चुनाव होंगे, 2025 में दिल्ली में होगा, 2027 में पंजाब में होगा, दोनों जगह सुनने को मिलेगा। क्योंकि जो पार्टी लगातार नीचे जा रही हो, याद कीजिए कितने बड़े बहुमत से जीती थी 2017 में कांग्रेस पार्टी पंजाब में और कहां पहुंच गई। इसी तरह से आम आदमी पार्टी खास तौर से, चूंकि ये पार्टी पूरी एक व्यक्ति पर केंद्रित थी, तो उस व्यक्ति का आभा मंडल चकनाचूर हुआ तो पूरी पार्टी जो है बैठ गई है। अब जो लोग पार्टी के अंदर हैं उनमें इतनी भी ताकत नहीं बची है कि वो विरोध में खड़े हो सके, क्योंकि उनका अपना कोई आधार नहीं है। ये जो आडंबर था अरविंद केजरीवाल का, राजनीतिक आडंबर, उसी पर उनकी लोकप्रियता टिकी थी, उसी से वो विधायक बने थे, सांसद तो कोई बन नहीं पाया। अरविंद केजरीवाल ने जिनको राज्यसभा भेजा उन पर कोई कंट्रोल नहीं है। वो अरविंद केजरीवाल के साथ उनके संकट के समय भी खड़े होने को तैयार नहीं है। इससे अंदाज़ा लगा लीजिए कि अरविंद केजरीवाल के बारे में उनकी पार्टी के लोग क्या सोचते हैं। भाई विधायक तो कह सकता कि भाई हमारी भी लोकप्रियता थी, हमको वोट मिला इसलिए जीत कर आए, लेकिन जो राज्यसभा में गए वो तो शुद्ध रूप से अरविंद केजरीवाल की कृपा से ही गए, लेकिन वो भी साथ देने को तैयार नहीं है। और अशोक गहलोत का जाना मुझे लगता है कि अरविंद केजरीवाल के राजनीतिक जीवन का सबसे बड़ा सदमा है। इससे बड़ा सदमा मैं मानता हूं कि अभी तक कोई नहीं लगा, खासतौर से ऐसे समय में जब उनकी राजनीति और उनकी राजनीति में उनके बारे में जो परसेप्शन है, धारणा है और उनकी जो छवि है वो लगातार नीचे जा रही है। सबसे कमजोर, सबसे वल्नरेबल अगर राजनीति में कभी अरविंद केजरीवाल थे तो आज है, और उनको मालूम है कि उनका अब भविष्य क्या है। सुप्रीम कोर्ट ने जो ये निर्देश दे दिया कि शराब घोटाले में आम आदमी पार्टी यानी इस पॉलिटिकल पार्टी की भी वाइकेरियस लाइबिलिटी बनती है और उसको भी आरोपी बनाया जाए, ईडी ने आरोपी बना दिया। उस एक फैसले से आम आदमी पार्टी की मान्यता, मैं इस पर पहले भी वीडियो बना चुका हूं, आपसे फिर कह रहा हूं, इसमें देर लग रही है लेकिन ये होना है, ये साफ दिखाई दे रहा है। आम आदमी पार्टी की राजनीतिक दल के रूप में मान्यता समाप्त हो सकती है।
तो अरविंद केजरीवाल का मुख्यमंत्री के रूप में कार्यकाल खत्म हो चुका है। अब उनके पास ले देकर बचा है पार्टी के राष्ट्रीय संयोजक का पद। वो भी इसलिए बचा है कि पार्टी में अभी कोई उसको चुनौती नहीं दे रहा है और सबको मालूम है कि भाई अब सब डूब रहे हैं। चुनौती देकर भी अगर कुछ हासिल किया तो मिलेगा क्या, इसलिए सन्नाटा है। ये जो सन्नाटा है ये तूफान से पहले का सन्नाटा है आम आदमी पार्टी में। ये अरविंद केजरीवाल के प्रति सहानुभूति या उनके साथ एकता दिखाने के लिए सन्नाटा नहीं है। जिनमें बोलने की हिम्मत थी, बोल सकते थे, वो बोले। kailash gehlot ने इस्तीफा दे दिया। स्वाति मालीवाल के साथ जो कुछ हुआ आपको पता है। उसके अलावा जो लोग पहले छोड़कर गए उस समय उनकी बातों पर लोग भरोसा करने को तैयार नहीं थे। उनको लग रहा था उस समय कि ये इनका अपना स्वार्थ नहीं सध रहा है, इसलिए बोल रहे हैं अरविंद केजरीवाल के खिलाफ। अरविंद केजरीवाल में भला कैसे कोई खराबी हो सकती है। आज वो तारीख आ गई है जब ये मानने वालों को आपको खोजना पड़ेगा जो माने कि अरविंद केजरीवाल में कोई अच्छाई है। एक स्टेटस को थोड़ा सा बना हुआ है और ये स्टेटस को जो है जब बना रहता है बिना किसी समर्थन के, बिना किसी उत्साह के, बिना किसी ऊर्जा के, तो ये जब गिरता है तो जैसे खंडहर कोई गिरता है भरभरा कर, उस तरह से गिरता है। आम आदमी पार्टी उसी स्थिति में पहुंच गई। kailash gehlot का इस्तीफा आम आदमी पार्टी के ताबूत की आखिरी कील समझिए आप। हालांकि चुनाव आने में समय है, अभी कुछ महीने का समय है, तो इसलिए तब तक जो है कोई बात बड़े निश्चयात्मक रूप से नहीं बोली जा सकती, लेकिन जो होने वाला है वो उसका ट्रेलर दिखाई दे रहा है। फिल्म कैसी होगी, किस तरह की होगी, ये फरवरी 2025 में पता चलेगा। लेकिन आम आदमी पार्टी और अरविंद केजरीवाल दोनों की राजनीति के अंत का आरंभ हो चुका है। अब इस प्रोसेस में कितना समय लगेगा, बात सिर्फ उसकी है। आम आदमी पार्टी फिर से उठकर पहले की तरह खड़ी हो जाएगी, इसकी मैं कह रहा हूं कोई संभावना नहीं है। लेकिन वो खत्म कब हो जाएगी, खत्म से मेरा मतलब हाशिए की पार्टी कब बन जाएगी, कब वो दिल्ली के चुनाव में या दिल्ली की राजनीति में कोई मुख्य धारा की पार्टी नहीं रह जाएगी या कंटेंडर नहीं रह जाएगी सत्ता की, वो स्थिति कब आएगी ये बताना अभी थोड़ा मुश्किल है। वो फरवरी 2025 के नतीजे से पता चलेगा। लेकिन फिर से खड़े होने की कोई उम्मीद नहीं है। अरविंद केजरीवाल की कट्टर ईमानदार की छवि फिर से बन जाएगी, इसकी भी कोई संभावना नहीं है। उनको जेल जाना ही है, भले ही अभी जमानत मिल गई हो, लेकिन वो बहुत ज़्यादा दिन तक जेल से बाहर नहीं रह पाएंगे। शराब घोटाले में जिस तरह के प्रमाण हैं, जिस तरह के तथ्य हैं, उसको देखते हुए ये निश्चित लग रहा है कि अरविंद केजरीवाल का लंबा समय जेल में कटने वाला है और दिल्ली की राजनीति में खास तौर से उनके पांव उखड़ रहे हैं। इसका बड़ा स्पष्ट प्रमाण, बल्कि कहें इसकी स्पष्ट घोषणा kailash gehlot के इस्तीफे ने दे दी। तो इंतज़ार कीजिए, फरवरी ज़्यादा दूर नहीं है। अरविंद केजरीवाल और उनकी राजनीति का क्या हश्र होगा सामने आ जाएगा। तो इस अंक में इतना ही। अगले अंक में फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए अनुमति दीजिए। आपसे अनुरोध है कि ये चैनल देखिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। नमस्कार।